Yes people, good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे सब लोग? होप सो आप सब लोग बहुत बढ़िया रहेंगे। मैं बता दूं मैं भी बहुत अच्छा हूं। तो चलिए, आपको TDS TCS का रिवीजन लेक्चर ऑलरेडी मिल चुका है जो कि दो घंटे से ज्यादा का है। आज हम करने वाले हैं क्विक रिवीजन, मींस रिवीजन का रिवीजन। तो क्विक रिवीजन है वो मैं TDS TCS टॉपिक का कराने वाला हूं, क्योंकि ये टॉपिक सीए इंटरमीडिएट में एट मार्क्स कवर करेगा, सीए फाइनल में ये ट्वेल्व मार्क्स कवर करेगा, और एट या ट्वेल्व मार्क्स जब कवर करता है तो you can say that that topic is very important for your examination. So just try to listen this lectures. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली सेक्शन TDS में होती है, that is the section number 192। अब एक बात समझना, 192 है वो किस पे TDS काटते हैं? सैलरी जो है वो सैलरी पे TDS कटेगा। क्वेश्चन ये आता है सर पेयर कौन होना चाहिए? तो payer is a any person, कोई भी पर्सन है वो TDS काटेगा। पेई कौन होना चाहिए? एम्प्लॉय। एम्प्लॉय को अगर आप पेमेंट करते हैं तो TDS कटेगा। लेकिन एक बात बताओ, एम्प्लॉय रेजिडेंट होना चाहिए या नॉन रेजिडेंट? कोई भी चलेगा, रेजिडेंट है नॉन रेजिडेंट, इसी सेक्शन में TDS कटेगा। कौन सी रेट से कटेगा? यहाँ पे जो TDS कटता है वो बेटा स्लैब रेट से कटेगा, तो जो भी स्लैब रेट रहेगी उस रेट से TDS काटना पड़ेगा। यहाँ पे कोई भी लिमिट नहीं है, मींस ऑब्वियसली जब बेसिक एग्जेम्पशन से ज्यादा का सैलरी है तो उस पर्टिकुलर केस में TDS कटेगा। एक और चीज समझना, TDS है वो कौन से इवेंट पे काटना है, कौन से टाइम पे काटना है, at the time of payment और crediting the party whichever is earlier. लेकिन एक चीज समझना, यहाँ पे टोटल सेवन ऐसे केसेस होते हैं जिसमें TDS है वो सिर्फ पेमेंट के टाइम पे काटना पड़ेगा। कहां कहां पे? एक तो सैलरी का पेमेंट, एक तुम्हारा ईपीएफ का पेमेंट, एक तुम्हारा विनिंग का पेमेंट, एक तुम्हारा लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी का मैच्योरिटी का पेमेंट, एक तुम्हारा बैंक से कैश विड्रॉ करते हो उसका पेमेंट, और एक आपका कंपलसरी एक्विजिशन हो गया था उसका कंपनसेशन मिल रहा है उसका पेमेंट, एंड डिविडेंड का पेमेंट। यहां पे सिर्फ पेमेंट के टाइम पे TDS काटना है, क्रेडिटिंग द पार्टी के टाइम पे नहीं काटना। एक और चीज समझना कि यहां पे TDS की जितनी भी रेट रहती है वो रेट आपकी फ्लैट रेट रहती है या उसमें हेल्थ एंड एजुकेशन सेस सरचार्ज जोड़ना पड़ेगा। Right answer is flat rate. लेकिन एक चीज समझना, दो केसेस में आपको हेल्थ एंड एजुकेशन सेस है और सरचार्ज है वो आपको कंसिडर करना पड़ेगा। एक तो आप पेमेंट अगर नॉन रेजिडेंट फॉरेन कंपनी को कर रहे हो या फिर आप किसी को सैलरी का पेमेंट कर रहे हो तो उस पर्टिकुलर केस में आपको हेल्थ एंड एजुकेशन सेस को कंसिडर करना ही पड़ेगा, सरचार्ज को भी करना पड़ेगा अगर सरचार्ज लग रहा है तो। उसके बाद में 192 के बाद में आपकी नेक्स्ट सेक्शन आती है, दैट इज द 192A, और 192 है वो बात करती है ईपीएफ की, एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड से आपको कुछ पैसा मिलता है और अगर वो पैसा टैक्सेबल है तो इस पर्टिकुलर सेक्शन में TDS कटेगा। लेकिन सर एक बात बताइए, यहां पे पेयर कौन होगा? तो यहां पे भी आपका जो पेयर है वो एनी पर्सन। सर एक बात बताइए, यहां पे पेई कौन होगा? तो पेई आपका एम्प्लॉय ही होगा, मींस यहां पे जो एम्प्लॉय को पेमेंट कर रहे हैं तो उस पर्टिकुलर केस में TDS कटेगा। लेकिन एक बात बताइए, यहां पे सर रेट क्या होगा? तो यहां पे रेट है वो आपका टेन परसेंट है। लेकिन इसमें एक चीज समझना, नॉर्मली क्या होता है, अगर आप किसी भी पेई को पेमेंट करते हो और पेई अपना पैन नंबर आधार नंबर नहीं देता तो TDS से वो कौन सी रेट से काटा जाता है? जो भी रेट है and twenty percent whichever is higher, rate है and twenty percent whichever is higher, and one ninety four O में एंड वन नाइंटी फोर क्यू में वो ट्वेंटी परसेंट की जगह फाइव परसेंट हो जाता है। लेकिन ये सेक्शन क्या बोलती है कि अगर पेई ने अपना पैन नंबर नहीं दिया, पेई जो है उसने अपना पैन नंबर नहीं दिया, तो उस पर्टिकुलर केस में जो TDS काटा जाएगा ना वो एमएमआर की रेट से काटा जाएगा, मैक्सिमम मार्जिनल रेट की रेट से काटा जाएगा।
एक और चीज समझना, यहाँ पे TDS तभी काटना है जब मैच्योरिटी अमाउंट है वो फिफ्टी थाउजेंड रुपीज और मोर है। मींस जो पैसा मिल रहा है वो टैक्सेबल है एंड वो फिफ्टी थाउजेंड एंड उससे ज्यादा है तो TDS काटना है। नाउ क्वेश्चन इज दैट अगर एग्जैक्टली फिफ्टी थाउजेंड है TDS कटेगा? आंसर इज यस, इस सेक्शन में कटेगा। लेस देन फिफ्टी थाउजेंड है तो नहीं कटेगा, एग्जैक्टली फिफ्टी थाउजेंड है या उससे ज्यादा है तो यहाँ पे TDS कटेगा। अब उसके बाद में सेक्शन आती है वन नाइंटी थ्री करके, और वन नाइंटी थ्री बात करती है इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटी, कि अगर आपको सिक्योरिटी पे कोई इंटरेस्ट मिलता है डिबेंचर बॉन्ड्स पे वगैरह, दैट इज कॉल्ड सिक्योरिटी, तो इसमें TDS कटेगा। सर एक बात बताइए, यहाँ पे पेयर कौन होगा? तो यहाँ पे पेयर है that is the any person, कोई भी पर्सन हो सकता है। लेकिन सर एक बात बताइए, यहाँ पे पेई कौन होगा? कोई भी रेजिडेंट पर्सन है, वो रेजिडेंट पर्सन को पेमेंट किया तो TDS काटना रहेगा। यहाँ पे TDS का रेट क्या है? टेन परसेंट की रेट से TDS कटेगा। लेकिन इसमें एक चीज समझना, कुछ एक्सेप्शनल केसेस होते हैं जहां पे TDS नहीं कटता। एक तो अगर कोई भी तुम्हारा जो सिक्योरिटी है वो गवर्नमेंट सिक्योरिटी है तो TDS नहीं कटेगा, लेकिन उसके दो एक्सेप्शनल है। एक तो तुम्हारा eight percent saving taxable bonds two thousand and three वाला, एंड दूसरा तुम्हारा seven point seven five percent saving taxable bonds two thousand eighteen है और उस पर इंटरेस्ट जो मिल रहा है वो टेन थाउजेंड से ज्यादा है, तो इस सेक्शन में TDS काटना पड़ेगा। एक और चीज समझना, अगर कोई भी पब्लिक कंपनी है जिसने डिबेंचर इश्यू किया था, डिबेंचर का इंटरेस्ट इंडिविजुअल एचयूएफ को दे रहे हैं और वो अप टू फाइव थाउजेंड अकाउंट पे ही चेक से दे रहे हैं, तो उसमें TDS नहीं काटना। उसके बाद में अगर मान लो आप जीआईसी को इंटरेस्ट पे कर रहे हो, एलआईसी को इंटरेस्ट पे कर रहे हो, तो उस पर्टिकुलर केस में यहां पे TDS है वो नहीं कटेगा। एंड डीमैट सिक्योरिटीज जो रहेगी, डीमैट सिक्योरिटीज के केस में यहां TDS नहीं कटेगा। ये तुम्हारी वन नाइंटी थ्री हो जाती है। उसके बाद में नेक्स्ट सेक्शन पे चलते हैं, दैट इज द वन नाइंटी फोर। अब एक बात समझना, वन नाइंटी फोर है वो बात करती है डिविडेंड की, कि अगर डिविडेंड जो दे रहे हैं डिविडेंड पे TDS कटेगा, लेकिन पेयर कौन होना चाहिए? तो पेयर यहां पे होना चाहिए डोमेस्टिक कंपनी है। पेई कौन होना चाहिए? तो पेई आपका रेजिडेंट पर्सन है। और एक बात समझना, TDS की रेट रहेगी टेन परसेंट, यहां पे टेन परसेंट की रेट से TDS काटना है। एक और चीज समझना, यहां पे एक एक्सेप्शनल केस है कि अगर इंडिविजुअल को डिविडेंड दिया जा रहा है और इंडिविजुअल को जो डिविडेंड दिया जा रहा है ना वो अप टू फाइव थाउजेंड रुपीज है और any mode other than cash में दिया जा रहा है, तो इंडिविजुअल का TDS है वो इस सेक्शन में काटने की जरूरत नहीं। तो इंडिविजुअल को डिविडेंड दिया जा रहा है और वो अप टू फाइव थाउजेंड है और वो any mode other than cash में दिया जा रहा है, तो उस पर्टिकुलर केस में TDS नहीं कटेगा। उसके बाद में एक सेक्शन आती है दैट इज द वन नाइंटी फोर ए। वन नाइंटी फोर ए जो बात करती है वो इंटरेस्ट की बात करती है, लेकिन इंटरेस्ट कौन सा? सिक्योरिटी को छोड़ के, बिकॉज सिक्योरिटी का इंटरेस्ट है वो ऑलरेडी यहां पे कवर हो चुका है, तो इसको छोड़ के कोई भी इंटरेस्ट रहेगा उसका TDS आपका यहां पे कटेगा। लेकिन एक बात बताइए, यहां पे पेयर कौन होगा? तो मैं बोलूंगा यहां पे पेयर है वो एनी पर्सन, मींस कोई भी पर्सन किसी को इंटरेस्ट पे करेगा तो TDS काटना पड़ेगा। लेकिन बेटा ये सेक्शन क्या बोलती है कि अगर कोई भी इंडिविजुअल और एचयूएफ पेयर है तो उनको TDS काटने की जरूरत नहीं है। इंडिविजुअल और एचयूएफ है तो they are not required to deduct the TDS. लेकिन एक चीज समझना, इंडिविजुअल एचयूएफ है, इनका लास्ट ईयर का, लास्ट ईयर जो था वो लास्ट ईयर का टर्नओवर है दैट इज मोर देन वन करोड़, या फिर ग्रॉस रिसीट है प्रोफेशन के केस में मोर देन फिफ्टी लाख है, तो इनको TDS है वो काटना पड़ेगा। तो देखिए नॉर्मली इस सेक्शन में इंडिविजुअल एचयूएफ को TDS नहीं काटना, लेकिन अगर इंडिविजुअल एचयूएफ का लास्ट ईयर का टर्नओवर मोर देन वन करोड़ है, ग्रॉस रिसीट मोर देन फिफ्टी लाख है, तो उस केस में इंडिविजुअल एचयूएफ को भी इसमें TDS काटना पड़ेगा। एक और चीज समझना बेटा, आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं कि ये वाला जो कॉन्सेप्ट है ना, ये आपकी छह सेक्शन में कवर होगा, दैट इज द रिया हाईजैक करके आप याद रख लीजिए।
रिया हाईजैक का मतलब यहाँ पे आर का मतलब 194 आर, एच का मतलब 194 एच, आई का मतलब 194 आई, जे का मतलब 194 जे, ए का मतलब 194 ए एंड सी का मतलब 194 सी। मींस यहाँ पे टोटल ये सिक्स सेक्शन ऐसी है जिसमें पेयर जो है वो इंडिविजुअल एचयूएफ है तो TDS नहीं काटना, लेकिन इंडिविजुअल एचयूएफ का लास्ट ईयर का टर्नओवर वन करोड़ से ज्यादा था, ग्रॉस रिसिप्ट फिफ्टी लाख से ज्यादा था, तो इंडिविजुअल एचयूएफ को TDS काटना रहेगा। सर एक बात बताइए, यहाँ पे पेई कौन होना चाहिए? तो यहाँ पे पेई जो है वो आपका रेजिडेंट पर्सन रहेगा, मींस रेजिडेंट पर्सन को अगर आप इंटरेस्ट पे कर रहे हो तो TDS कटेगा। यहाँ पे TDS का रेट क्या रहेगा? टेन परसेंट रहेगा। लेकिन एक बात समझना, यहाँ पे कुछ लिमिट्स है और लिमिट्स ये है कि अप टू फाइव थाउजेंड तक आप किसी को भी इंटरेस्ट पे कर रहे पर एनम तो TDS काटने की जरूरत नहीं है। लेकिन एक चीज समझना, कोई भी बैंक है या फिर कोऑपरेटिव बैंक है या पोस्ट ऑफिस है वो इंटरेस्ट पे कर रहे हैं तो उसमें लिमिट फोर्टी थाउजेंड का हो जाएगा। फोर्टी थाउजेंड से ज्यादा इंटरेस्ट है तो ही TDS काटना है। लेकिन अगर कोई सीनियर सिटीजन है तो उस पर्टिकुलर केस में ये लिमिट है वो आपका फिफ्टी थाउजेंड हो जाएगा, फिफ्टी थाउजेंड से ज्यादा है तो ही TDS काटना है। लेकिन कुछ केसेस ऐसे हैं जहां पे TDS नहीं कटेगा। एक तो आपका सेविंग बैंक इंटरेस्ट का अगर कोई भी इंटरेस्ट मिलेगा तो उस पे TDS नहीं कटेगा। दूसरा इनकम टैक्स रिफंड जो मिलता है उस पे जो इंटरेस्ट मिलेगा उस पे TDS नहीं कटेगा। पार्टनर ने पार्टनरशिप फर्म को, पार्टनरशिप फर्म से पार्टनर को अगर कोई भी इंटरेस्ट मिला उस पे TDS नहीं कटेगा। एंड उसके साथ साथ में जीरो कूपन बॉन्ड्स पे अगर आपको कोई इंटरेस्ट मिलता है तो उस पर कोई भी TDS है वो नहीं कटेगा। उसके बाद वन नाइंटी फोर ए के बाद में अपन चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन पे, दैट इज वन नाइंटी फोर बी और वन नाइंटी फोर बी बी को साथ में पढ़ेंगे। वन नाइंटी फोर बी ये बोलता है कि अगर आपको कोई भी विनिंग्स होता है, विनिंग्स किससे होता है? या तो लॉटरी से होता है, पजल से होता है, गेम शो से होता है, कार्ड गेम से होता है, that is called your winning. तो उस पर TDS वन नाइंटी फोर बी में कटेगा बड़े लोग। और वन नाइंटी फोर बी भी क्या होता है? बहुत बड़े लोग। बहुत बड़े लोग पैसा किस पे लगाते हैं? जो भी हॉर्स रेसेस होती है वो हॉर्स रेसेस पे पैसा लगाते हैं। अब एक बात समझना, यहां पे पेयर कौन होना चाहिए? Any person, means any person means कोई भी पर्सन है, इसमें TDS काटना पड़ेगा। पेयर है वो एनी पर्सन। अब यहां पे पेई कौन है सर? पेई है वो भी एनी पर्सन। यहां पे रेट क्या रहेगा? थर्टी परसेंट रहेगा। और TDS तभी काटना है जो विनिंग का अमाउंट आपका टेन थाउजेंड से ज्यादा है तो ही TDS काटना है। If winning amount is more than ten thousand तो TDS काटना है, अदरवाइज इस सेक्शन में TDS काटने की जरूरत नहीं है। Payer any person, payee any person, rate thirty percent. और अगर मान लो विनिंग है वो टेन थाउजेंड से ज्यादा है तो TDS काटना है। अब एक बात समझना, विनिंग अगर मान लो इन काइंड है या पार्टली इन कैश है, पार्टली इन काइंड है और कैश जो है वो सफिशिएंट नहीं है उस अमाउंट को रिकवर करने के लिए, तो यहां पे जो पेयर रहेगा उसको इंश्योर करना पड़ेगा, उस पर टैक्स ऑलरेडी गवर्नमेंट को जा चुका है, उसके बाद ही वो विनिंग को रिलीज करेगा, उससे पहले वो विनिंग को रिलीज नहीं करेगा। उसके बाद में नेक्स्ट सेक्शन पे चलते हैं वन नाइंटी फोर सी, और वन नाइंटी फोर सी बात करता है कॉन्ट्रैक्ट की, कि कॉन्ट्रैक्ट के केस में TDS है वो वन नाइंटी फोर सी में काटना पड़ेगा। अब एक बात समझना, यहां पे पेयर कौन होगा? तो यहां पे पेयर है वो एनी पर्सन, कोई भी पर्सन हो जाएगा। लेकिन एक चीज समझना, यहां पे इंडिविजुअल एचयूएफ को TDS नहीं काटना। यहां पे इंडिविजुअल एचयूएफ के साथ में एओपी बीओआई और कवर किया गया है। इंडिविजुअल एचयूएफ, एओपी बीओआई इनको TDS नहीं काटना। लेकिन इंडिविजुअल एचयूएफ, एओपी बीओआई का लास्ट ईयर का टर्नओवर वन करोड़ से ज्यादा है, ग्रॉस रिसिप्ट फिफ्टी लाख से ज्यादा है, तो उनको TDS काटना पड़ेगा। ये रिया हाईजैक में आता है। देखिए वन नाइंटी फोर सी है, ये तुम्हारा रिया हाईजैक में आता है।
तो 194 सी रिया हाईजैक में आता है, तो इंडिविजुअल एचयूएफ को TDS नहीं काटना, बट इंडिविजुअल एचयूएफ को TDS काटना पड़ेगा अगर लास्ट ईयर का टर्नओवर बिजनेस का वन करोड़ से ज्यादा है या ग्रॉस रिसीट फिफ्टी लाख से ज्यादा है। सर यहां पे पेई कौन होना चाहिए? किसी भी रेजिडेंट पर्सन को अगर आप कॉन्ट्रैक्ट का पेमेंट करते हो कॉन्ट्रैक्टर को, तो कॉन्ट्रैक्टर यहां रेजिडेंट पर्सन होना चाहिए, TDS कटेगा। लेकिन सर एक बात बताइए, यहां पे TDS की रेट क्या रहेगी? TDS की रेट डिपेंड करेगी पेई पे कि पेई कौन है। अगर पेई है वो इंडिविजुअल एचयूएफ है तो TDS की रेट वन परसेंट रहेगी, और अगर मान लो वो इंडिविजुअल एचयूएफ नहीं है, कोई भी अदर पर्सन है, तो TDS की रेट है वो टू परसेंट रहेगी। एक और चीज समझना, इस सेक्शन में TDS तभी काटना है जब आपका जो सिंगल कॉन्ट्रैक्ट है वो सिंगल कॉन्ट्रैक्ट थर्टी थाउजेंड से ज्यादा हो जाता है, या फिर पूरे साल का मिला के जो एग्रीगेट कॉन्ट्रैक्ट है वो आपका वन लाख से ज्यादा हो जाता है, तो ही TDS काटना है, अदरवाइज TDS नहीं काटना। Single contract more than thirty thousand या एग्रीगेट पूरे साल का मिला के वन लाख से ज्यादा हो जाता है तो TDS काटना है। अब एक और चीज समझना, यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट है वो आपके कॉन्ट्रैक्ट में आएगा, उसके बाद केटरिंग कॉन्ट्रैक्ट में आएगा, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स और passenger by any mode other than railway है वो आपके कॉन्ट्रैक्ट में आएगा। एंड उसके साथ में अगर मान लो कोई भी पर्सन है वो कुछ गुड्स का प्रोडक्शन करता है, मैन्युफैक्चरिंग करता है, as per the specification given by the client out of the material supplied by that client और any associate person of that client, तो उस केस में वो तुम्हारे वर्क कॉन्ट्रैक्ट में आ जाएगा। लेकिन यहां पे एक चीज समझना, अगर कोई भी ट्रांसपोर्टर का सर्विस आप लेते हो और वो ट्रांसपोर्टर एक डिक्लेरेशन दे देता है कि उसके पास में पूरे साल में किसी भी दिन टेन से ज्यादा व्हीकल नहीं है और वो अपना पेन नंबर दे देता है, तो उसका TDS काटने की जरूरत नहीं है। उसके बाद में यहां पे क्वेश्चन ये आता है कि सर कोल्ड स्टोरेज चार्जेस क्या TDS इसी सेक्शन में आएगा? Answer is yes. Cold storage का चार्जेस है उसका TDS इसी सेक्शन में आएगा, लेकिन वेयरहाउसिंग चार्जेस है या फिर आपका गोडाउन का भाड़ा है तो उस पर TDS 194 आई में आएगा। अब यहां पे एक और चीज समझना, अगर मान लो कोई भी प्रोडक्शन हाउस से आप कोई भी प्रोग्राम बनाते हो, स्पेसिफिकेशन आपने दिया है और उसके अकॉर्डिंगली कोई भी प्रोग्राम बना के दिया जाता है आपकी स्पेसिफिकेशन के हिसाब से और आपके पेटेंट जो कॉपीराइट है वो भी आपको ट्रांसफर हो जाता है, तो उस पर्टिकुलर केस में 194 सी में TDS आएगा। लेकिन एक चीज समझना, अगर मान लो यहां पे ऑलरेडी प्रोड्यूस प्रोग्राम है उसको अगर आप डिस्प्ले करते हो तो उस पर्टिकुलर केस में TDS नहीं कटेगा। एक और चीज समझना, आपका क्लाइंट है वो एडवर्टाइजमेंट एजेंसी को पेमेंट करता है, 194 सी में TDS कटेगा, बट एडवर्टाइजमेंट एजेंसी यानी किसी न्यूज़पेपर को या यहां पे न्यूज चैनल को पेमेंट करती है तो उस पर्टिकुलर केस में TDS काटने की जरूरत नहीं है। एक और चीज समझना, जो भी ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गैस है होता है या फिर पेट्रोल होता है, तो जो आईओसीएल है वो आईओसीएल क्या करती है, पेट्रोल पंप तक जो गैस है या फिर पेट्रोल डीजल को सप्लाई करती है, तो उस सप्लाई जो करती है, सेल करती है, उसके साथ साथ में बहुत सारी बार क्या करते हैं, ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस भी ले लेते हैं। तो क्या ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस लेते हैं उस पर्टिकुलर केस में, क्या ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस जो है उस पर TDS है वो आएगा? आंसर इज नो, बिकॉज यहां पे कॉन्ट्रैक्ट है वो सेल का कॉन्ट्रैक्ट माना जाएगा और पेट्रोल पंप स्टेशन जो है वहां तक, फिलिंग स्टेशन तक सेल का कॉन्ट्रैक्ट है, और यहां पे इवन ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस बिल में अलग से बताया हुआ है तो भी उस पर TDS नहीं आएगा। एक और चीज समझना, यहां पे जब जॉब वर्क का बिल बनता है तो उसमें मटेरियल की कॉस्ट भी होती है और लेबर की कॉस्ट भी रहती है, तो क्या मटेरियल वाले कॉस्ट रहेगा उस पर TDS काटना है? आंसर इज नो, मटेरियल वाले पे TDS नहीं काटना है, सिर्फ बाकी वाला जो कंपोनेंट रहेगा उस पर TDS काटना है। लेकिन बिल में अगर सेपरेटली नहीं बताया हुआ है तो जो टोटल अमाउंट रहेगा उस पर आपको TDS काटना रहेगा। ये आपका 194 सी हो जाता है। अब एक चीज समझना, तीन सेक्शन है वो सिमिलर सेक्शन है, उसको मैं एक साथ में ले रहा हूं। एक तो तुम्हारी सेक्शन है 194 डी करके, और 194 डी को आप याद रखेंगे दलाल, दलाल का मतलब होता है इंश्योरेंस एजेंट का कमीशन। तो जो कमीशन रहता है किसका, इंश्योरेंस एजेंट का, उस पे TDS 194 डी में करता है। एक सेक्शन होती है 194 जी, जी का मतलब याद रखेंगे गैम्बलिंग, गैम्बलिंग कौन सिखाता है, लॉटरी एजेंट। तो जो कमीशन रहता है किसका, लॉटरी एजेंट का, तो लॉटरी एजेंट के कमीशन पे TDS 194 जी में कटेगा। और एक सेक्शन होती है 194 एच, 194 एच का मतलब होता है जो भी अदर कमीशन एंड ब्रोकरेज रहेगा उस अदर कमीशन एंड ब्रोकरेज पे TDS 194 एच में कटेगा। अब एक बात समझना, इन तीनों सेक्शन में पेयर कौन रहेगा, तो सबसे वाली पहली सेक्शन है उसमें बेटा पेयर है वो एनी पर्सन है, मींस कोई भी पर्सन है तो चलेगा। दूसरी वाली जो सेक्शन है उसमें भी जो आपका पेयर रहेगा वो एनी पर्सन है, और 194 एच में भी पेयर एनी पर्सन है। लेकिन एक बात बताओ, 194 एच है वो रिया हाईजैक में आता है, तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे कोई भी अगर इंडिविजुअल है या एचयूएफ है वो पेयर है तो उसको TDS नहीं काटना। लेकिन इंडिविजुअल एचयूएफ का लास्ट ईयर का टर्नओवर 1 करोड़ से ज्यादा है या ग्रॉस रिसिप्ट 50 लाख से ज्यादा है तो इंडिविजुअल एचयूएफ को TDS काटना रहेगा। सर यहाँ पे पेई कौन है, तो पहली वाली सेक्शन में पेई है वो रेजिडेंट पर्सन है, मींस किसी भी रेजिडेंट पर्सन को अगर आप कमीशन एंड ब्रोकरेज पे करते हो, सॉरी कमीशन पे करते हो इंश्योरेंस एजेंट को, रेजिडेंट एजेंट है तो यहां पे TDS कटेगा। सर यहां पे दूसरी वाली 194 जी में जो है रेजिडेंट पर्सन नहीं, वहां पे एनी पर्सन लिखा हुआ है। और एक बात बताओ 194 एच में लिखा हुआ है रेजिडेंट पर्सन है तो TDS कटेगा। अब एक चीज समझना, इन तीनों ही सेक्शन में आपकी जो रेट रहेगी वो 5% रहेगी। 5% की रेट से TDS काटना है और TDS तभी काटना है जो कमीशन आप पे कर रहे हो वो 15,000 पर एनम से ज्यादा है। किसी भी पर्सन को जो कमीशन पे कर रहे हो या क्रेडिट कर रहे हो वो 15,000 पर एनम से ज्यादा है तो ही TDS काटना है। तो देखो तीनों सेक्शन है वो सिमिलर सिमिलर है, तीनों में रेट है वो 5% है और लिमिट है वो 15,000 है। लेकिन एक चीज समझना, 194 एच से रिलेटेड कुछ क्लेरिफिकेशन है। पहला क्लेरिफिकेशन तो ये है कि कोई भी सिक्योरिटी से रिलेटेड अगर कोई भी कमीशन रहेगा, कमीशन एंड ब्रोकरेज सिक्योरिटी से रिलेटेड जैसे अंडरराइटर कमीशन वगैरह रहेगा तो उस पर कोई भी TDS है वो नहीं कटेगा। एक और चीज समझना, ये बीएसएनएल एमटीएनएल वाले क्या करते हैं, जो कॉल सेंटर जो बूथ होते हैं वो कॉलिंग बूथ वाले जो पीसीओ रहते हैं उनको जो कमीशन देते हैं उस पर कोई भी TDS है वो TDS काटने की जरूरत नहीं है करके। यहां पे 194 डी, जी और एच है वो कंप्लीट हो जाता है। उसके बाद में अपन बात कर रहे हैं 194 डीए करके। 194 डीए का मतलब होता है death after. Death after means आपको डेथ आफ्टर क्या चीजों की सिक्योरिटी चाहिए, आपको चाहिए यहां पे लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी। तो एक चीज समझना, अगर कोई लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी है और उसका मैच्योरिटी हो जाता है और वो मैच्योरिटी टैक्सेबल है तो इस पर्टिकुलर सेक्शन में TDS कटेगा। सबसे पहले पेयर कौन होगा, तो इस सेक्शन में पेयर होगा एनी पर्सन, मींस कोई भी पर्सन है उसको TDS काटना है। पेई कौन होगा, resident person, means resident person को अगर आप पे कर रहे हो मैच्योरिटी अमाउंट तो TDS काटना है। यहां पे रेट रहेगी 5% और इसमें TDS तभी काटना है जब मैच्योरिटी अमाउंट है वो मैच्योरिटी अमाउंट 1 लाख रुपीस और मोर है, मींस मैच्योरिटी अमाउंट 1 लाख रुपीस और मोर है तभी TDS काटना है। रेट क्या रहेगी 5%। एक और चीज समझना, यहां पे TDS है ना वो सिर्फ इनकम कंपोनेंट पे कटता है।
यहाँ पे TDS इनकम कंपोनेंट पे करता है। इनकम कंपोनेंट का मतलब जो मैच्योरिटी अमाउंट जित माइनस जितना आपने प्रीमियम पे किया तो उसको लेस कर दीजिए, तो जो भी इनकम कंपोनेंट है उस पर फाइव परसेंट की रेट से TDS कटेगा। एक और चीज समझना, यहाँ TDS तभी कटता है, एक तो कीमैन इंश्योरेंस पॉलिसी है तो TDS कटता है, एंड दूसरा अगर आपने प्रीमियम पे करते टाइम जो डिडक्शन में एटीसी में लिमिट दे रखी है ten percent of policy value, fifteen percent of policy value, twenty percent of policy value, उससे ज्यादा प्रीमियम पे किया तो मैच्योरिटी टैक्सेबल होगी, और मैच्योरिटी का अमाउंट अगर वन लाख और मोर है तो इस पर्टिकुलर सेक्शन में TDS कट जाएगा। उसके बाद में सेक्शन 194 डी हो गया, जी हो गया, उसके बाद में आपका एच हो गया। अब अपन चलते हैं 194 आई पे, और 194 आई का मतलब होता है आपका रेंट, और रेंट पे TDS इस पर्टिकुलर सेक्शन में काटना है। रेंट को कैसे याद रखा था कि आप अपनी मम्मी को रेंट दोगे क्योंकि आप उनके घर पे रह रहे हो, तो आपको मम्मी को रेंट देना चाहिए। अब एक चीज समझना, रेंट के केस में पेयर कौन होगा, तो रेंट के केस में पेयर है वो एनी पर्सन, कोई भी पर्सन है, इसमें TDS काटना पड़ेगा। पेई कौन होगा, रेजिडेंट पर्सन, रेजिडेंट पर्सन को पेमेंट कर रहे हैं तो TDS काटना। एक और चीज समझना, यहां मैंने बोला पेयर में एनी पर्सन, लेकिन ऑब्वियसली यहां पे इंडिविजुअल और एचयूएफ को TDS नहीं काटना। इंडिविजुअल और एचयूएफ को TDS क्यों नहीं काटना, क्योंकि यहां पे ये रिया हाईजैक में आता है। 194 आई है वो रिया हाईजैक में आता है, तो इंडिविजुअल एचयूएफ को TDS नहीं काटना, बट इंडिविजुअल एचयूएफ का लास्ट ईयर का टर्नओवर मोर देन वन करोड़ है, ग्रॉस रिसीट मोर देन 50 लाख है, तो इंडिविजुअल एचयूएफ को TDS काटना रहेगा। इसमें रेट क्या रहेगा, तो अगर आपका रेंट है वो प्लांटेड मशीनरी या फिर इक्विपमेंट का है तो टू परसेंट की रेट से TDS काटना है। एंड बेटा अगर मान लो आपका फर्नीचर है या फिर आपका लैंड है या बिल्डिंग है तो उसमें आपको टेन परसेंट की रेट से TDS है वो काटना है। एक और चीज समझना, इसमें TDS तभी काटना है जब आप किसी को रेंट दे रहे हैं, वो रेंट पूरे साल का मिला के टू लाख फोर्टी थाउजेंड से ज्यादा है, मींस मोर देन टू लाख फोर्टी थाउजेंड है तो ही TDS काटना है, अदरवाइज TDS नहीं काटना। अगर कोई भी रिफंडेबल डिपॉजिट है उस पर TDS नहीं आएगा, नॉन रिफंडेबल डिपॉजिट है, नॉन रिफंडेबल डिपॉजिट पे TDS है वो आपका आ जाएगा। अब एक और चीज समझना, अगर आप लॉन्ग टर्म लीज लेते हैं और उसके लिए कोई अपफ्रंट लीज चार्जेस पे करते हैं तो उस पर्टिकुलर केस में जो अपफ्रंट लीज चार्जेस आपने पे की लीज लेने के लिए, वो उसको रेंट नहीं माना जाएगा और उस पर आपको TDS है वो TDS काटने की जरूरत नहीं। जो आप एयरपोर्ट अथॉरिटी जो होती है उस एयरपोर्ट अथॉरिटी को ये एयरलाइंस कंपनीज क्या करती है, पैसेंजर से पैसेंजर सर्विस फीस कलेक्ट करके देती है, तो पैसेंजर सर्विस फीस पे कोई भी TDS है वो TDS काटने की जरूरत नहीं है। उसके बाद में नेक्स्ट सेक्शन पे चलते हैं, दैट इज द 194 IA। अब एक बात समझना, 194 आईए को आप ऐसे याद रखोगे कि अगर आपने कोई भी इमूवेबल प्रॉपर्टी है वो इमूवेबल प्रॉपर्टी एक्वायर करते हो, इमूवेबल प्रॉपर्टी एक्वायर करते हो लेकिन rural agriculture land in India को छोड़ के, अगर rural agriculture land in India है उसको छोड़ के कोई भी इमूवेबल प्रॉपर्टी है वो आप एक्वायर करते हो। सर पेयर कौन होना चाहिए, तो यहाँ पे पेयर है वो एनी पर्सन है, कोई भी पर्सन हो सकता है। पेई कौन होना चाहिए, आपका रेजिडेंट पर्सन होना चाहिए। एक बात समझना, यहाँ पे TDS की रेट वन परसेंट है, वन परसेंट किस पे, या तो कंसिडरेशन या फिर stamp duty value whichever is higher. जो कंसिडरेशन और stamp duty value whichever is higher है उस पे वन परसेंट की रेट से TDS आएगा। एक और चीज समझना, इस सेक्शन में TDS तभी आएगा जब या तो आप जो कंसिडरेशन पे कर रहे हो या फिर स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू, इन दोनों में से कोई भी चीज अगर आपका फिफ्टी लाख रुपीज और मोर हो जाता है, फिफ्टी लाख रुपीज और मोर हो जाता है तो ही TDS काटना है, अदरवाइज TDS नहीं काटना। तो मैंने क्या बोला, देखिए 194 आइए इमूवेबल प्रॉपर्टी एक्वायर करते हो, payer any person, payee resident person, rate रहेगा 1% ऑफ कंसिडरेशन और स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू, एंड कंसिडरेशन और स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू में से एक भी चीज अगर आपका 50 लाख रुपए और मोर हो गया तो इस पर्टिकुलर सेक्शन में 194 आईए में TDS काटना पड़ेगा। उसके बाद में चलते हैं 194 आईबी पे। एक बात समझना, 194 आईबी का मतलब होता है इमूवेबल प्रॉपर्टी है उसको आपने रेंट पे लिया, मींस इमूवेबल प्रॉपर्टी को आप भाड़े पे लेते हो, तो इस पर्टिकुलर केस में TDS कटेगा। लेकिन सर रेंट तो ऑलरेडी 194 आई में चला गया है, लेकिन आपको पता है 194 आई में इंडिविजुअल एचयूएफ अगर पेयर था तो TDS नहीं कटता था। ये सेक्शन स्पेसिफिकली इंडिविजुअल एचयूएफ के लिए बनाई है और यहां पे ये सेक्शन ये बोलती है कि ऐसा कोई भी इंडिविजुअल और एचयूएफ है जो 194 आई में कवर नहीं होता है, वो अगर रेंट पे कर रहा है किसी भी रेजिडेंट पर्सन को तो TDS आएगा। TDS की रेट है वो 5% होगी, बट TDS तभी आएगा जब आप रेंट पे कर रहे हो वो मोर देन 50,000 है पर मंथ और part of the month, means per month और part of the month more than 50,000 है तो ही TDS आएगा। एक और चीज समझना, इस सेक्शन में एक एंटिक चीज ये आती है कि आपको TDS कब काटना है, लास्ट मंथ के रेंट से, last month of the year और last month of the tenancy का जो रेंट रहेगा उस रेंट से आपको TDS काटना है। एक और चीज समझना, यहां पे आपको जो TDS है वो लास्ट मंथ के रेंट से काटना है और अगर मान लो पेई ने अपना पैन नंबर नहीं दिया तो 20% से TDS काटोगे। लेकिन एक चीज समझना, जो 20% का TDS अमाउंट रहेगा वो कभी भी लास्ट मंथ के रेंट से ज्यादा नहीं हो सकता, तो जो लास्ट मंथ का जितना रेंट होगा ना उससे वो रेस्ट्रिक्ट करेगा, उससे ज्यादा नहीं हो सकता। उसके बाद में नेक्स्ट सेक्शन आती है 194 आईसी करके, और एक बात समझना, 194 आईसी को आप ऐसे याद रखोगे कि जॉइंट डेवलपमेंट अग्रीमेंट जो कि सेक्शन 45 5A में हमने पढ़ा हुआ है कैपिटल गेन में, और जॉइंट डेवलपमेंट अग्रीमेंट में जो बिल्डर होता है वो बिल्डर अगर कोई भी पैसा देता है, जो बिल्डर है वो बिल्डर कोई भी पैसा देता है तो यहां पे पेयर होगा एनी पर्सन और यहां पे पेई होगा रेजिडेंट पर्सन। मींस बिल्डर है वो किसी रेजिडेंट पर्सन को कोई भी मनी देता है तो उस मनी वाले कंपोनेंट पे TDS काटा जाएगा एट द रेट 10%, 10% की रेट से यहां पे TDS कटेगा मनी वाले कंपोनेंट पे। उसके बाद में 194 आईसी के बाद में आपका आ जाता है 194 जे। जे का मतलब याद रखोगे जानी दुश्मन। ये सेक्शन ये बोलती है कि अगर मान लो आप किसी को fees for professional service pay करते हो या फिर fees for like technical service pay करते हो या किसी को रॉयल्टी पे करते हो या किसी को नॉन कंपीट फीस पे करते हो या किसी को डायरेक्टर फीस पे करते हो तो इस पर्टिकुलर सेक्शन में TDS कटेगा। तो देखिए fees for professional service, fees for technical service, royalty, non compete fees, director fees है, तो इस पर्टिकुलर सेक्शन में TDS कटेगा। सर यहां पे पेयर कौन होना चाहिए, तो पेयर है वो एनी पर्सन, मींस कोई भी पर्सन है उसको TDS काटना पड़ेगा। लेकिन ऑब्वियसली इंडिविजुअल एचयूएफ को इसमें यहां पे TDS नहीं काटना, बट इंडिविजुअल एचयूएफ का लास्ट ईयर का टर्नओवर मोर देन 1 करोड़ है या ग्रॉस रिसिप्ट मोर देन 50 लाख है तो इस सेक्शन में TDS कटेगा क्योंकि ये रिया हाईजैक में आता है। अब एक बात समझना, यहाँ पे पेई कौन हो जाइए होना चाहिए, किसी भी रेजिडेंट पर्सन को आप पेमेंट करते हो तो TDS कटेगा। एक और चीज समझना, यहाँ पे TDS की रेट है वो 10% रहेगी, 10% की रेट से TDS काटना है। लेकिन एक चीज समझना, यहां पे कुछ एक्सेप्शनल केसेस है। पहला तो अगर आप किसी भी कॉल सेंटर को पेमेंट करते हो तो TDS का रेट 2% हो जाएगा। दूसरी चीज, अगर आप पेमेंट कर रहे हो वो पेमेंट अगर आप फीस फॉर टेक्निकल सर्विस का पेमेंट कर रहे हो तो टू परसेंट हो जाएगा, या फिर आप रॉयल्टी जो दे रहे हो वो रॉयल्टी किस पे दे रहे हो, किसी भी मूवी के सेल पे, एग्जीबिशन पे, डिस्ट्रीब्यूशन पे रॉयल्टी है मूवी के, तो मूवी से रिलेटेड अगर कोई रॉयल्टी है तो उस पे टू परसेंट के रेट से TDS आएगा। तो TDS का रेट टेन परसेंट है, लेकिन एक तो कॉल सेंटर को पेमेंट करते हो तो टू परसेंट, अगर टेक्निकल सर्विस का पेमेंट करते हो तो टू परसेंट, और रॉयल्टी है वो रॉयल्टी मूवी के सेल, डिस्ट्रीब्यूशन, एग्जीबिशन से रिलेटेड है तो उसमें टू परसेंट के रेट से TDS आएगा। एक और चीज समझना, यहां पे TDS तभी काटना है जब आप किसी को फीस फॉर प्रोफेशनल सर्विस जो दे रहे हो वो more than thirty thousand per annum है, या फिर किसी को अगर टेक्निकल सर्विस का पेमेंट करते हो वो थर्टी थाउजेंड से ज्यादा है, या फिर आप अगर रॉयल्टी का पेमेंट करते हो वो थर्टी थाउजेंड से ज्यादा है, या आप नॉन कंपीट फीस का पेमेंट करते हो वो थर्टी थाउजेंड से ज्यादा है, तो ही TDS कटना। एक चीज समझना, डायरेक्टर फीस के केस में कोई भी लिमिट नहीं है, नो लिमिट। इसका मतलब अगर डायरेक्टर को आपने दस रुपया दिया तो भी आपको वन रुपीज है वो उसका TDS काटना पड़ेगा। तो डायरेक्टर फीस अगर आप किसी को कुछ भी पेमेंट करोगे तो डायरेक्टर फीस पे TDS की कोई भी लिमिट नहीं है, बट आपका प्रोफेशनल सर्विस है, टेक्निकल सर्विस है, रॉयल्टी है, नॉन कंपीट फीस है, उस पर थर्टी थाउजेंड का लिमिट है। और एक और चीज समझना, ये लिमिट सेपरेटली देखी जाएगी। अगर आपने किसी पर्सन को ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का प्रोफेशनल फीस पे किया, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का रॉयल्टी पे किया, उसका TDS काटने की जरूरत नहीं है। एक और चीज समझना, यहां पे ये सेक्शन ये बोलती है कि अगर आप प्रोफेशनल सर्विस पे करते हो, लेकिन वो प्रोफेशनल सर्विस अगर आप पर्सनल पर्पस के लिए पे कर रहे हो, इंडिविजुअल एचयूएफ है वो प्रोफेशनल सर्विस अगर पर्सनल पर्पस के लिए लेता है तो इस पर्टिकुलर सेक्शन में TDS नहीं कटेगा। ऐसा कॉन्सेप्ट वन नाइंटी फोर सी में भी आता है। अगर आपका पर्सनल नेचर का कोई भी कॉन्ट्रैक्ट है तो इवन इंडिविजुअल एचयूएफ का लास्ट ईयर का टर्नओवर मोर देन वन करोड़ है या ग्रॉस रिसिप्ट फिफ्टी लाख से ज्यादा है तो भी यहां पे TDS है वो आपका नहीं आएगा। एक और चीज समझना, यहां पे अगर आप पर्सनल नेचर का है तो इसमें TDS नहीं आएगा। एक और चीज समझना, इंडिविजुअल एचयूएफ पे इवन उनका लास्ट ईयर का टर्नओवर मोर देन वन करोड़ है या ग्रॉस रिसिप्ट फिफ्टी लाख से ज्यादा है, लेकिन अगर उसने किसी को रॉयल्टी का पेमेंट किया या नॉन कंप्लीट फीस का पेमेंट किया तो TDS काटने की जरूरत नहीं है। मींस इंडिविजुअल एचयूएफ जिसका लास्ट ईयर का टर्नओवर मोर देन वन करोड़ है या ग्रॉस रिसिप्ट मोर देन फिफ्टी लाख है, उसमें इस सेक्शन में TDS काटना है सिर्फ प्रोफेशनल सर्विस के लिए या टेक्निकल सर्विस के लिए, रॉयल्टी नॉन कंप्लीट फीस के लिए TDS काटने की जरूरत नहीं है। अब एक और चीज समझना, यहां पे क्या होता है कि अगर मान लो हॉस्पिटल जो है वो ट्रीटमेंट करती है और हॉस्पिटल ने ट्रीटमेंट किया और यहां पे आपने हेल्थ इंश्योरेंस ले रखा है और हेल्थ इंश्योरेंस कंपनी ये काम जो है डिसबर्समेंट क्लेम का काम देती है टीपीए को, थर्ड पार्टी एडमिनिस्ट्रेटर को, और थर्ड पार्टी एडमिनिस्ट्रेटर ने अगर हॉस्पिटल को पेमेंट किया तो उस पर TDS वन नाइंटी फोर जे में काटना पड़ेगा, ये प्रोफेशनल सर्विस माना जाएगा और वन नाइंटी फोर जे में TDS काटना पड़ेगा। एक और नेक्स्ट सेक्शन आती है दैट इज द वन नाइंटी फोर के। अब एक बात समझना, वन नाइंटी फोर के को आप ऐसे याद रख सकते हो कि कमाई कर रहे हो, वन नाइंटी फोर जे को कैसे याद रखना है, जानी दुश्मन, जो प्रोफेसर वगैरह होते हैं वो सब जानी दुश्मन होते हैं। वन नाइंटी फोर के मतलब कमाई कर रहे हो। तो अगर मान लो म्यूचुअल फंड या फिर यूटीआई, म्यूचुअल फंड या यूटीआई का आपको इनकम मिलता है तो इस पर्टिकुलर सेक्शन में TDS कटेगा। सबसे पहली चीज सर पेयर कौन होगा, तो पेयर यहां पे लिखा हुआ है एनी पर्सन। एनी पर्सन का मतलब कोई भी म्यूचुअल फंड या यूटीआई आपको पेमेंट करता है। पेई कौन होना चाहिए, तो यहां पे कोई भी रेजिडेंट पर्सन है, रेजिडेंट पर्सन को पेमेंट करोगे तो TDS कटेगा, टेन परसेंट की रेट से TDS कटेगा। लेकिन इसमें एक लिमिट ये होती है कि फाइव थाउजेंड से ज्यादा का पेमेंट है तो ही TDS काटना है, अदरवाइज TDS काटने की जरूरत नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट सेक्शन पे चलते हैं वन नाइंटी फोर एल ए करके। वन नाइंटी फोर एल ए मतलब आपकी इमूवेबल प्रॉपर्टी, ला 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 का मतलब होता है कंपलसरी एक्विजिशन। तो अगर मान लो आपकी जो इमूवेबल प्रॉपर्टी है वो इमूवेबल प्रॉपर्टी का इमूवेबल प्रॉपर्टी का कंपलसरी एक्विजिशन हो जाता है, उस पर कंपनसेशन मिलता है, इस पर्टिकुलर सेक्शन में TDS कटेगा। सर पेयर कौन होना चाहिए? तो इस पर्टिकुलर सेक्शन में पेयर है वो एनी पर्सन है। पेई कौन होना चाहिए? रेजिडेंट पर्सन को पेमेंट करते हो तो TDS काटना है, टेन परसेंट की रेट से TDS कटेगा। एक और चीज समझना, इस सेक्शन में TDS तभी कटेगा जब आपको कंपनसेशन मिल रहा है ना वो two lakh fifty thousand per annum से ज्यादा है। Means two lakh fifty thousand per annum से ज्यादा है, मींस जो आपको कंपनसेशन मिल रहा है वो two lakh fifty thousand per annum से ज्यादा है तो ही TDS काटना है। यहां पे आपका एग्रीकल्चर लैंड है, जो रूरल एग्रीकल्चर लैंड है उस पर TDS नहीं कटेगा, और अर्बन एग्रीकल्चर लैंड का अगर इनकम है वो एग्जेम्प्ट हो रहा है टेन थर्टी सेवन में तो उस पर्टिकुलर केस में भी TDS नहीं कटेगा। वन नाइंटी फोर एल ए के बाद में नेक्स्ट सेक्शन होती है that is the one ninety four M. M का मतलब होता है मिक्स ऑफ सेक्शन, और ये सेक्शन ये बोलती है कि अगर मान लो आपको आप किसी को कॉन्ट्रैक्ट का पेमेंट करते हो या फिर प्रोफेशनल सर्विस का पेमेंट करते हो या फिर किसी को कमीशन का पेमेंट करते हो या फिर ब्रोकरेज का पेमेंट करते हो, तो यहां पे मिक्स ऑफ सेक्शन हो गया कि वन नाइंटी फोर सी में कॉन्ट्रैक्ट पड़ा था, वन नाइंटी फोर जे में प्रोफेशनल फीस पड़ा था, कमीशन ब्रोकरेज वन नाइंटी फोर एच में पड़ा था। तो किसी भी पर्सन को अगर आप कमीशन या फिर ब्रोकरेज या प्रोफेशनल सर्विस या कॉन्ट्रैक्ट का ये सबका मिला के पेमेंट करते हो, अब एक बात समझना, यहां पे पेयर कौन होना चाहिए? तो पेयर में एक बात बताइए, उन सब सेक्शन में इंडिविजुअल एचयूएफ को अलग किया था क्योंकि 194C, 194H and 194J में इंडिविजुअल एचयूएफ है उसको TDS नहीं काटना था अगर लास्ट ईयर का टर्नओवर मोर देन वन करोड़ नहीं है एंड तो मतलब वो आपके रिया हाईजैक में आता था। अब एक चीज समझना, यहां वहां पे इंडिविजुअल एचयूएफ को TDS नहीं काटना था। एज वेल एज 194C में और 194J में तो ये लिखा था कि अगर आप पर्सनल पर्पस के लिए वो सर्विस लेते हो तो आपको TDS नहीं काटना, तो उन सेक्शन में TDS नहीं काटना। क्या इस सेक्शन में TDS काटना पड़ेगा? आंसर इज यस. तो यहां पे पेयर में आएगा ओनली इंडिविजुअल और एचयूएफ, और कौन से इंडिविजुअल और एचयूएफ जो 194C में, 194J में, 194H में कवर नहीं होते, वो वाले इंडिविजुअल एंड एचयूएफ। पेमेंट किसको कर रहे हो आप? रेजिडेंट पर्सन को कर रहे हो तो TDS काटना पड़ेगा। यहां पे TDS की रेट फाइव परसेंट है और किसी को जो पेमेंट कर रहे हो वो फिफ्टी लाख रुपए से ज्यादा है तो TDS काटना है, अदरवाइज TDS नहीं काटना। तो अगर आप पेमेंट कर रहे हो या जो क्रेडिट कर रहे हो वो फिफ्टी लाख रुपए से ज्यादा है तो TDS काटना है, अदरवाइज TDS यहां पे नहीं काटना। एक और चीज यहां पे इंटरेस्टिंग आती है कि नॉर्मली क्या होता है, जो भी आप TDS काटते हो अगले महीने की सात तारीख तक आपको जमा कराना रहता है, लेकिन जो भी मार्च मंथ का TDS है वो थर्टीएथ अप्रैल तक जमा करा सकते हो। लेकिन एक चीज समझना, यहां पे अगर आपने TDS है वो वन नाइंटी फोर आई ए में काटा है, 194 आईए में काटा है या फिर 194 आईबी में काटा है या फिर 194 एम में काटा है, तो वहां पे एक तो आपको 10 नंबर की जरूरत नहीं है, और दूसरी चीज ये TDS आपको जमा कराना पड़ेगा अगले महीने के 30 डेज के अंदर अंदर, फॉर्म फाइल करना पड़ेगा, 26 क्यूबी, क्यूसी एंड क्यूडी है वो आपको फॉर्म फाइल करने पड़ते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट सेक्शन आती है दैट इज द 194 एन करके। एन का मतलब क्या होता है, आप क्या करते हो, बैंक से नोट निकालते हो, और जब बैंक से आप नोट निकालते हो वहां पे ये सेक्शन आ जाती है 194 एन। 194 एन क्या बोलती है कि अगर आप कैश विड्रॉ कर रहे हो तो जो कैश है वो कैश विड्रॉ कर रहे हो, इस सेक्शन में TDS कटेगा। पेयर कौन होना चाहिए, कोई भी बैंक या फिर कोऑपरेटिव बैंक या पोस्ट ऑफिस है वो पेयर है। यहां पे पेई कौन है, एनी पर्सन, मींस कोई भी पर्सन पेई है, यहां पे TDS कटेगा। लेकिन TDS की रेट क्या रहेगी पता है, टू परसेंट TDS कटेगा in excess of the one crore of cash withdraw.
जो कैश विड्रॉ कर रहे हो वो वन करोड़ से ज्यादा है तो उस पर्टिकुलर केस में आपका टू परसेंट की रेट से TDS कट जाएगा। एक और चीज समझना, टू परसेंट की रेट से TDS करेगा वन करोड़ से ज्यादा का कैश विड्रॉ। लेकिन एक चीज समझना, अगर कोई अकाउंट होल्डर ऐसा है जिसने लास्ट के थ्री प्रीवियस ईयर्स के रिटर्न फाइल नहीं किए और वो तीनों प्रीवियस ईयर की ड्यू डेट जा चुकी है, लास्ट के थ्री प्रीवियस ईयर के लिए रिटर्न फाइल नहीं किए और लास्ट के तीनों प्रीवियस ईयर की ड्यू डेट जा चुकी है, तो उस पर्टिकुलर केस में उसको मैं बोलूंगा नॉन फाइलर। तो अगर कोई नॉन फाइलर है तो उस पर्टिकुलर केस में क्या होगा पता है, अप टू ट्वेंटी लैक्स है वहां पे TDS नहीं कटेगा। लेकिन जो भी बेटा ट्वेंटी लैक्स से ज्यादा का कैश विड्रॉ होगा और हंड्रेड लैक्स तक होगा, वन करोड़ तक, उस पर टू परसेंट की रेट से TDS, और जो भी वन करोड़ से ज्यादा वाला कैश विड्रॉ रहेगा उस पर फाइव परसेंट की रेट से TDS है वो कटेगा। अब एक चीज समझना, इसमें लिमिट कितनी हुई, वन करोड़ के ऊपर वाला कैश विड्रॉ है तो एग्जैक्टली वन करोड़ के ऊपर वाले पे TDS काटना है करके, ठीक है। और ट्वेंटी लाख वाली लिमिट में ट्वेंटी लाख के ऊपर वाले पे TDS काटना है, ट्वेंटी लाख तक TDS नहीं काटना है, ट्वेंटी लाख से लेकर वन करोड़ तक टू परसेंट, वन करोड़ के ऊपर वाला रहेगा उस पर फाइव परसेंट की रेट से TDS कटेगा। एक और चीज समझना, यहाँ पे कैश विड्रॉ अगर अपनी गवर्नमेंट करती है, स्टेट गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट, वो कैश विड्रॉ करती है तो TDS नहीं कटेगा। अगर कोई भी बैंक है, कोऑपरेटिव बैंक है, पोस्ट ऑफिस है, वो कैश विड्रॉ करते हैं तो TDS नहीं कटेगा। अगर एटीएम ऑपरेटर है वो कैश विड्रॉ करता है तो TDS नहीं कटेगा। या फिर जो तुम्हारे सीआरएस होती है, कैश रिप्लेनिशमेंट एजेंसी, जो भी बैंक में कैश को एटीएम में रिप्लेस करती है वो TDS, वो अगर कैश विड्रॉ करती है TDS नहीं कटेगा। अगर कोई भी एजेंट है या ब्रोकर है जो कि पीएम उसमें दैट इज द जो किसान मंडी होती है एपीएमसी, उसमें अगर काम करता है एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केट कमेटी, तो TDS नहीं कटेगा। और जो मनी चेंजर रहता है वो अगर कैश विड्रॉ करता है तो वहां पे TDS नहीं कटेगा। 194N के बाद में आपका आ जाता है 194O करके, और 194O को आप याद रखोगे ऑनलाइन से। और ये सेक्शन ये बोलती है कि अगर मान लो कोई भी आपका ई कॉमर्स वाला जो ट्रांजैक्शन है, ई कॉमर्स, ई कॉमर्स मतलब ऑनलाइन सेल करते हो, उस पर्टिकुलर केस में TDS कटेगा। पेयर कौन होगा, जो भी ई कॉमर्स ऑपरेटर रहेगा। ई कॉमर्स ऑपरेटर का मतलब होता है यहां पे जैसे फ्लिपकार्ट है, अमेजॉन है, वो तुम्हारे ई कॉमर्स ऑपरेटर हो जाएंगे। पेई कौन होना चाहिए, तो कोई भी रेजिडेंट पर्सन जो ई कॉमर्स पार्टिसिपेंट होता है, ई कॉमर्स पार्टिसिपेंट का मतलब वो वाला पर्सन जो ई कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू अपना गुड्स या सर्विसेज बेचता है, तो वो तुम्हारा ई कॉमर्स पार्टिसिपेंट हो जाएगा। तो ई कॉमर्स ऑपरेटर है वो ई कॉमर्स पार्टिसिपेंट का TDS काटेगा। यहां पे TDS की रेट वन परसेंट रहेगी on the gross amount of the sale, मतलब जो भी सेल किया, जैसे फॉर एन एग्जांपल बीबी वर्चुअल है, अमेजॉन पे बुक सेल करती है, अमेजॉन ने वन करोड़ का बुक सेल किया, अमेजॉन ने अपना मार्केट प्लेस फीस उन्होंने काट के और एटी लाख का पेमेंट किया, तो भी TDS वन करोड़ पे कटेगा। वन करोड़ पे अमेजॉन बीबी वर्चुअल का TDS है वो काटेगी वन करोड़ पे वन परसेंट की रेट से। यहां पे एक और चीज समझना, बहुत बार क्या होता है कस्टमर से सीधा पैसा अगर ई कॉमर्स पार्टिसिपेंट को मिल जाता है, लेकिन सेल जो ई कॉमर्स ऑपरेटर ने कराई थी तो उस पर्टिकुलर अमाउंट पे भी TDS यहां पे कटेगा। एक और चीज समझना, यहां पे TDS काटने की जरूरत नहीं है। अगर ई कॉमर्स पार्टिसिपेंट पार्टिसिपेंट है वो इंडिविजुअल एंड एचयूएफ है, एंड ई कॉमर्स पार्टिसिपेंट है उसने अपना पैन नंबर या फिर आधार नंबर दे दिया है, एंड ई कॉमर्स पार्टिसिपेंट की जो टोटल सेल हो रही है वो पूरे साल की सेल मिला के फाइव लाख से ज्यादा नहीं है। अगर ये तीनों कंडीशन सेटिस्फाइड हो जाती है तो इस पर्टिकुलर सेक्शन में TDS है वो TDS नहीं आएगा। E commerce participant individual HUF है, वो पैन नंबर आधार नंबर देता है और पूरे साल की उसकी जो सेल है वो फाइव लाख तक की है, तो उस पर्टिकुलर केस में TDS काटने की जरूरत नहीं है। उसके बाद में वन नाइनटी फोर ओ के बाद में अपन चलते हैं वन नाइनटी फोर क्यू पे, और वन नाइनटी फोर क्यू क्या बोलता है कि अगर आप परचेज ऑफ गुड्स करते हो, और परचेज ऑफ गुड्स है, मींस आप कोई भी गुड्स है वो परचेज करते हो तो इस पर्टिकुलर केस में TDS कटेगा। अब परचेज ऑफ गुड्स का मतलब क्या, तो यहाँ पे सबसे पहली चीज पेयर कौन होना चाहिए, तो पेयर होना चाहिए एनी पर्सन, कोई भी पर्सन है लेकिन उसका लास्ट ईयर का टर्नओवर है वो लास्ट ईयर का turnover is more than 10 crore. Last year का टर्नओवर है वो 10 करोड़ से ज्यादा है। Payer is any person, last year का टर्नओवर है वो 10 करोड़ से ज्यादा है। पेई कौन होना चाहिए, कोई भी रेजिडेंट पर्सन है वो रेजिडेंट पर्सन होना चाहिए। लेकिन गुड्स कितने का परचेज किया है, 50 लाख रुपए से ज्यादा का है, 50 लाख रुपए से ज्यादा का गुड्स परचेज किया है तो बेटा जो भी in excess of the 50 lakh रहेगा ना उस पे 0.1% की रेट से बायर TDS काटेगा। तो देखिए 194 क्यू सेक्शन क्या बोलती है, 194 क्यू जो सेक्शन है वो ये बोलती है कि यहां पे पेयर कौन होना चाहिए, that is the any person जिसका लास्ट ईयर का टर्नओवर 10 करोड़ से ज्यादा है। लास्ट ईयर का टर्नओवर है वो लास्ट ईयर का टर्नओवर आपका 10 करोड़ से ज्यादा है। पेई कौन होना चाहिए, रेजिडेंट पर्सन, और अगर 50 लाख से ज्यादा का गुड्स है तो उस पर्टिकुलर केस में 50 लाख के ऊपर वाले अमाउंट पे 0.1% की रेट से यहां पे TDS काटा जाएगा। एक चीज समझना, इस सेक्शन में TDS काटा जाएगा at the time of payment और crediting the party whichever is earlier. लेकिन एक चीज समझना, बायर एडवांस में पेमेंट कर लेता है तो उस पर्टिकुलर केस में जीएसटी कंपोनेंट पे भी TDS कटेगा। अगर आपके पास बिल पहले आ गया, बिल पहले आ गया तो जीएसटी कंपोनेंट पे TDS नहीं कटता, लेकिन बिल पहले नहीं आया, आपने पेमेंट पहले कर दिया तो जितना आप पेमेंट कर रहे हो उस पर आपको TDS काटना पड़ेगा। ऑब्वियसली एवरी ईयर का 50 लाख तक छोड़ दीजिए, 50 लाख के ऊपर वाली परचेज अगर किसी पर्सन से होती है तो इस पर्टिकुलर सेक्शन में TDS है वो काटना पड़ेगा अंडर सेक्शन 194 क्यू। अब एक और चीज समझना, एक सेक्शन रह गई दैट इज द 194 पी करके, और 194 पी को आप ऐसे याद रखोगे कि अगर कोई पेंशनर पर्सन है, पेंशनर, पेंशनर होता है ना जिसको पेंशन मिलती है, ये सेक्शन ये बोलती है कि अगर कोई पर्सन ऐसा है जिसकी एज हो गई है इस ईयर में 75 इयर्स और मोर, मीन 75 इयर्स और मोर की एज हो गई है और उसकी दो ही तरह की इनकम है, एक तो उसको क्या मिल रहा है, पेंशन मिल रहा है, और पेंशन उस अकाउंट में मिल रहा है जिस अकाउंट से उसको इंटरेस्ट भी मिलता है। मीन्स बैंक में कोई एक ही अकाउंट है जिसमें पेंशन आ रही है और उसी से इंटरेस्ट मिल रहा है। तो इस केस में क्या होगा कि जो भी बैंक है वो नोटिफाइड बैंक होनी चाहिए, वो किसी भी इस रेजिडेंट पर्सन को पेमेंट करेगी तो उसकी खुद की इनकम जो है वो बैंक निकालेगी। वो रेजिडेंट पर्सन क्या करेगा, जो 75 ईयर्स और मोर हो गया वो एक स्टेटमेंट फाइल करेगा जिसमें वो इनकम की डिटेल देगा और वो बोलेगा मेरे ये डिडक्शन वगैरह है, वो डिडक्शन वगैरह को कंसिडर करेगी बैंक, और बैंक क्या करेगी कि उसकी जो भी पेंशन की इनकम है, इंटरेस्ट की इनकम है, उस पर टैक्स निकालेगी। टैक्स निकालने के बाद जो भी टैक्स आता है, जो उसमें से पेंशन पे अगर TDS कट चुका है तो उसको लेस कर देगी, बाकी वाले अमाउंट पे इंटरेस्ट में से TDS है वो काटा जाएगा। एक चीज समझना, इस सेक्शन में अगर TDS कट जाता है तो उस पर्टिकुलर केस में उस पर्सन को अपना रिटर्न फाइल करने की जरूरत नहीं है। That person is not required to file the return, that person is not suppose to file the return, उसको रिटर्न फाइल करने की जरूरत नहीं है। उसके बाद 194 पी के बाद में एक सेक्शन होती है 194 आर करके, और ये 194 आर वाली सेक्शन इसी साल आई है। ये सेक्शन ये बोलती है कि अगर आप बिजनेस में किसी को कोई भी बेनिफिट देते हो या परक्यूजिट देते हो, बिजनेस में किसी को कोई भी बेनिफिट देते हो या परक्यूजिट देते हो तो आपको TDS काटना पड़ेगा। यहां पेयर में कौन लिखा हुआ है, एनी पर्सन, कोई भी पर्सन है यहां पे TDS काटना पड़ेगा। लेकिन एक बात समझना, यहां पे पेयर में मैंने बोला हुआ है एनी पर्सन, लेकिन ऑब्वियसली यहां पे इंडिविजुअल और एचयूएफ को TDS नहीं काटना।
लेकिन इंडिविजुअल एचयूएफ का लास्ट ईयर का टर्नओवर मोर देन 1 करोड़ है, ग्रॉस रिसिप्ट 50 लाख से ज्यादा है, तो इंडिविजुअल एचयूएफ को TDS काटना पड़ेगा। आप पेमेंट किसको कर रहे हो, किसी भी रेजिडेंट पर्सन को कर रहे हो, यहाँ पे TDS कटेगा। मैं कुछ बेनिफिट दे रहे हो, कुछ परक्यूजिट दे रहे हो। अब एक और चीज समझना, यहाँ पे TDS की रेट है वो 10% रहेगी और यहाँ पे TDS तभी काटना है जब आप किसी को बेनिफिट दे रहे हो वो पूरे साल का मिला के 20,000 से ज्यादा है, मींस पर एनम 20,000 से ज्यादा है तो ही यहाँ पे TDS काटना है 10% की रेट से। एक और चीज समझना, ये वाली सेक्शन है ना, ये आपकी 1 जुलाई 2022 से आई है, उससे पहले से नहीं है। तो जून तक का जो भी परक्यूजिट बेनिफिट दिया उस पर TDS नहीं काटना, जुलाई से जो भी बेनिफिट परक्यूजिट दिया उस पर TDS काटना पड़ेगा। This is the section 194 R करके। अब इससे रिलेटेड बहुत सारे क्लेरिफिकेशन वगैरह है जो मैंने आपको नॉर्मल वाला जो रिवीजन लेक्चर है उसमें मैं आपको बता चुका हूं करके। So this is all about the TDS की सेक्शंस करके, ठीक है। चलिए अब अपन चलते हैं TCS में। तो TCS के केस में सर सबसे पहली चीज तो यह है कि TCS के केस में सेक्शन कौन सी होनी चाहिए, दूसरी चीज उसका नेचर क्या है, तीसरी चीज सर एक बात बताइए TCS है वो कलेक्ट कौन करता है। नॉर्मली जो सेलर होता है ना वो सेलर कलेक्ट करता है। किससे कलेक्ट करता है, बायर से कलेक्ट करता है। सर रेट क्या है एंड कंडीशन क्या है। तो एक बात समझना, सबसे पहली सेक्शन होती है 206C का सब सेक्शन 1 करके, 206C सब सेक्शन 1। ये सेक्शन है ना पांच गुड्स कवर करती है। कौन कौन से पांच गुड्स कवर करती है? सबसे पहले अगर मान लो आप जो सेल कर रहे हो कौन सा, alcoholic liquor for human consumption, means alcoholic liquor for human consumption, उस पर 1% की रेट से TCS आएगा। दूसरा, अगर आप सेल करते हो स्क्रैप करके, तो स्क्रैप के केस में 1% की रेट से TDS आएगा, TCS आएगा। उसके बाद में अगर आप कोल लिग्नाइट या आयरन ओर सेल कर रहे हो उस पर 1% की रेट से TCS आएगा। अगर आप timber and forest product sale कर रहे हो तो उस पर 2.5% की रेट से TCS आएगा। एंड अगर आप तेंदू लीव सेल कर रहे हो तो उस पर आपका 5% की रेट से TCS आएगा। तो देखिए सेक्शन 206C सबसेक्शन 1 ये बोलती है कि पांच गुड्स ऐसे होते हैं जिसपे TCS आएगा। पहले आप ऐसे याद रख सकते हो, जो तेंदू लीव्स बीड़ी पत्ता होती है उस पर 5%, टिम्बर फॉरेस्ट प्रोडक्ट पे 2.5%, यहाँ पे उसके बाद में alcoholic liquor for human consumption, scrap and coal lignite iron ore रहेगा, उस पर 1% की रेट से TCS आएगा। अब एक बात समझना, इसमें सेलर कौन होना चाहिए, any person, but obviously individual HUF को TCS यहां तभी कलेक्ट करना है जब लास्ट ईयर का टर्नओवर 1 करोड़ से ज्यादा है या ग्रॉस रिसिप्ट 50 लाख से ज्यादा है। पे बायर कौन होना चाहिए, कोई भी पर्सन है चलेगा। यहां पे रेट क्या होनी चाहिए, रेट मैं डिस्कस कर चुका हूं। अब यहां पे एक चीज समझना, यहां पे कुछ कंडीशन ये है कि बायर अगर मान लो ये डिक्लेरेशन दे देता है, बायर ये डिक्लेरेशन दे देता है कि ये जो भी गुड्स खरीद रहा है वो किसी और गुड्स के मैन्युफैक्चरिंग में यूज होने वाला है या पावर जनरेशन में यूज हो रहा है, तो उस पर्टिकुलर केस में यहाँ पे TCS है वो कलेक्ट करने की जरूरत नहीं। एक और चीज समझना, अगर बायर मान लो इन गुड्स को पर्सनल कंजम्पशन के लिए खरीदता है, पर्सनल कंजम्पशन का मतलब होता है जैसे मान लो खुद के पीने के लिए दारू खरीदते हो या खुद को जलाने के लिए कोयला खरीदते हो, तो उस पर्टिकुलर केस में इस सेक्शन में TCS नहीं आएगा। उसके बाद में एक सेक्शन होती है 206C sub section 1C। ये क्या बोलती है कि अगर मान लो कोई भी पार्किंग लॉट है, अगर कोई भी पार्किंग लॉट है या फिर आपका टोल प्लाजा है या फिर कोई भी माइंस एंड क्वेरी है, इसको क्या करते हो, अगर आप लीज एंड लाइसेंस पे देते हो, लीज एंड लाइसेंस पे जैसे गवर्नमेंट क्या करती है कोल माइंस वगैरह लीज पे देती है, तो जो भी लीज रेंट कलेक्ट करेंगे उसके साथ में टू परसेंट की रेट से TCS भी यहाँ पे कलेक्ट करना पड़ेगा। उसके बाद में आपकी एक सेक्शन आती है that is the two zero six C sub section one F. F को याद रखोगे फरारी मोटर व्हीकल। अगर मान लो आपने कोई मोटर व्हीकल सेल किया और वो मोटर व्हीकल सेल किया वो टेन लाख रुपए से ज्यादा है, तो टेन लाख रुपए से ज्यादा की वैल्यू है, तो यहाँ पे वन परसेंट की रेट से पूरे कंसिडरेशन पे TCS आ जाएगा। तो कोई भी मोटर व्हीकल सेल करता है तो सेलर जो है वो क्या करेगा, आगे वाले बायर से वन परसेंट की रेट से TCS कलेक्ट करेगा। लेकिन इसमें एक चीज समझना, अगर कोई सेलर है उसमें अगर मान लो यहां पे TCS रिटेल सेल पे ही आएगा, अगर होलसेल सेल हो रही है जैसे बीएमडब्ल्यू इंडिया ने नवनीत मोटर को मोटर व्हीकल सेल किया तो वहां TCS नहीं आएगा, नवनीत मोटर ने अगर मान लो आपको मोटर व्हीकल सेल किया तो वहां पे TCS आएगा। उसके बाद में एक सेक्शन होती है that is the two zero six C का सब सेक्शन वन जी करके। ये सेक्शन दो पार्ट बोलती है कि अगर मान लो आप क्या करते हो, कोई भी पैकेज बुक कराते हो जिसको बोलते हैं ओटीपीपी। ओटीपीपी का मतलब होता है ओवरसीज टूर पैकेज प्रोग्राम। आप फॉरेन घूमना चाहते हो, ओटीपीपी बुक कराते हो तो ओटीपीपी पे फाइव परसेंट की रेट से TCS आएगा। और दूसरी चीज ये है कि मान लो इंडिया के बाहर आप क्या करते हो, कुछ पैसा भेजना चाहते हो अंडर द एलआरएस स्कीम, और एलआरएस स्कीम में इंडिया के बाहर पैसा भेज रहे हो, वो कितना भेज रहे हो पता है, सेवन लाख रुपए से ज्यादा भेज रहे हो। तो सेवन लाख रुपए से ज्यादा भेज रहे हो तो उस पर्टिकुलर केस में जो भी in excess of seven lakh rupees रहेगा उस पर आपका फाइव परसेंट की रेट से TCS आ जाएगा। तो यहां in excess of seven lakh पे फाइव परसेंट की रेट से TCS आएगा। लेकिन एक चीज समझना, वो जो पैसा आप इंडिया के बाहर भेज रहे हो वो अगर आपने educational लोन वाला पैसा है तो उस पर्टिकुलर केस में आपका फाइव परसेंट की रेट से TCS नहीं आएगा, जीरो पॉइंट फाइव परसेंट की रेट से TCS है वो आ जाएगा। उसके बाद में एक सेक्शन होती है that is the two zero six C sub section one H करके। ये सेक्शन ये बोलती है कि अगर कोई भी सेलर है और सेलर ने क्या किया है, सेलर का लास्ट ईयर का टर्नओवर जो है वो आपका टेन करोड़ से ज्यादा था, तो सेलर का लास्ट ईयर का टर्नओवर टेन करोड़ से ज्यादा था और सेलर ने क्या किया, गुड सेल किया, और गुड सेल किया उसका जो कंसिडरेशन रिसीव हो रहा है ना वो फिफ्टी लाख से ज्यादा हो रहा है, तो जो भी in excess of fifty lakh rupees है उस पर आपका जीरो पॉइंट वन परसेंट की रेट से सेलर TCS कलेक्ट करेगा। तो देखिए अगर two zero six C one H क्या बोलता है कि अगर कोई भी सेलर है जिसका लास्ट ईयर का टर्नओवर है वो टेन करोड़ से ज्यादा है एंड इस साल उसने जो सेल किया था किसी भी पर्सन से जो कंसिडरेशन कलेक्ट कर रहा है वो फिफ्टी लाख से ज्यादा है, तो in excess of the fifty lakh वाले पे one point one percent, zero point one percent है उस रेट से TCS कलेक्ट करेगा, जैसा वन नाइंटी फोर क्यू में था और वन नाइंटी फोर क्यू में क्या था पॉइंट वन परसेंट की रेट से, और यहां पे भी है आपका पॉइंट वन परसेंट की रेट से TCS आएगा। लेकिन एक चीज समझना, two zero six C one H में सेलर TCS कलेक्ट नहीं करेगा अगर कहीं ना कहीं TDS कट चुका है। तो जैसे वन नाइंटी फोर क्यू में TDS कट चुका है तो यहां पे सेलर है वो TCS कलेक्ट नहीं करेगा, या फिर कोई भी गुड्स ऐसा है जो ऑलरेडी इन सेक्शन में कवर हो चुका है, मींस two zero six C sub section one में या फिर one C one F one G, यहां पे कोई गुड्स कवर हो चुका है तो उस पर्टिकुलर केस में आपका वन एच है वो वन एच नहीं लगेगा। एक और चीज समझना, TCS में भी एक कॉन्सेप्ट ये होता है कि जो भी आपका बायर रहेगा, बायर को अपना पैन नंबर या आधार नंबर देना पड़ेगा। अगर उसने पैन नंबर या आधार नंबर नहीं दिया तो आपकी रेट क्या हो जाएगी पता है, rate multiply by twice the rate और आपका five percent whichever is higher की रेट से TCS है वो कलेक्ट करना पड़ेगा। लेकिन एक चीज समझना, अगर section two zero six C sub section one H की बात करें तो यहां फाइव परसेंट की जगह आपका वन परसेंट की रेट से TCS कलेक्ट होगा। तो बायर ने अपना पैन नंबर नहीं दिया तो ट्वाइस द रेट और five percent whichever is higher एंड गाइस 206C1H में आपका क्या होगा, 5% की जगह आपका 1% है, उस रेट से TCS है वो कलेक्ट होगा। अब एक और चीज समझना, यहां पे सर एक सेक्शन आती है TDS और TCS में। अगर मान लो कोई भी पर्सन ऐसा है जो, जो पेई है, जिसको आप TDS काटना है तो पेई है, या फिर मान लो कोई भी ऐसा बायर है उसने अगर लास्ट ईयर का रिटर्न फाइल नहीं किया और लास्ट ईयर का रिटर्न फाइलिंग का ड्यू डेट ऑलरेडी जा चुका है करके, ठीक है, इस प्रीवियस ईयर से पहले ड्यू डेट जा चुका है और उसने लास्ट ईयर का रिटर्न फाइल नहीं किया और लास्ट ईयर में उसका जो TDS TCS डिडक्ट हुआ था, कलेक्ट हुआ था, वो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज और मोर है करके, ठीक है, उसका जो TDS TCS कलेक्ट हुआ था या डिडक्ट हुआ था वो अमाउंट आपका नॉट 25,000, 50,000 रुपीज और मोर है। मैंने यहाँ 25,000 गलत बोला है। अगर लास्ट ईयर का उसने रिटर्न फाइल नहीं किया और लास्ट ईयर में जो TDS TCS डिडक्ट कलेक्ट हुआ है वो 50,000 रुपीज और मोर है और उसने अगर मान लो रिटर्न फाइल नहीं किया तो इस साल में उसका जो TDS काटना पड़ेगा वो कौन सी रेट से काटोगे, ट्वाइस द रेट और 5% which ever is higher है, उस रेट से TDS काटोगे। अब एक और चीज समझना, इस TDS टॉपिक में और TCS टॉपिक में आपको जो मैंने यहाँ पे पढ़ाया वो तो आपको ध्यान देना ही है, उसके साथ साथ में कुछ और चीजें हैं जो मैं आपको नोटिस करवाना चाहूंगा जो आप ध्यान देंगे करके, ठीक है। एक बात बताओ, जितनी भी इसमें लिमिट है ना कि उस लिमिट से ज्यादा है तो आपको TDS काटना है, तो उस लिमिट जो है ना वो आप लिमिट को एक बार नोटिस करिए। जैसे आप देखते हो कि विनिंग के केस में मोर देन 10,000 है तो TDS काटना है, कॉन्ट्रैक्ट के केस में मोर देन 30,000, मोर देन 1 लाख है तो TDS काटना है, एग्जैक्ट अमाउंट है तो TDS नहीं काटना, बट तीन केसेस में एग्जैक्ट अमाउंट है तो भी TDS काटना है। कैसे याद रखोगे, एक तो 192 ए में, 192 ए में 50,000 और मोला, मोर बोला है, मींस एग्जैक्टली 50,000 है तो भी TDS काटना है। एक और चीज ध्यान रखना, 194 डीए में, 194 डीए में देखिए जो लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी का मैच्योरिटी है 1 लाख और मोर है तो भी आपको TDS काटना पड़ेगा, मींस यहां पे एग्जैक्टली 1 लाख है तो भी TDS काटना है। और एक और ध्यान रखना 194 आईए में, 194 आईए में आपका एग्जैक्टली 50 लाख रुपीस और मोर है, बाकी सब जगह मोर देन लिखा हुआ है। यहां तीन सेक्शन ऐसी है जिसमें वो लिमिट और उससे ज्यादा है तो TDS काटना है, अदर सेक्शन में मोर देन दैट अमाउंट है तो ही TDS काटना है। एक और चीज समझना, जितनी भी TDS की सेक्शन है ना उसमें क्या होता है, अगर वो लिमिट को क्रॉस हुआ तो जैसे ही लिमिट क्रॉस कर जाती है तो पूरे पे TDS कटेगा, लेकिन कुछ चीजों को छोड़ के। एक तो आपका कैश विड्रॉल वाला ध्यान रखना कि कैश विड्रॉल में 20 लाख से ज्यादा है नॉन फाइलर के केस में या 1 करोड़ से ज्यादा है तो ही ऊपर वाले अमाउंट पे TDS काटना है। एक 194 क्यू में याद रखोगे कि 194 क्यू में क्या होता है कि 50 लाख से ऊपर वाला है उसी पे TDS काटना है, 50 लाख से ऊपर वाला रहेगा उस पे TDS काटना है। एक और चीज समझना, अगर मैं TCS की बात करूं तो TCS में भी ऐसा ही है, लेकिन एक चीज ध्यान रखना, यहां एलआरएस वाला केस है जो लिबरलाइज्ड रेमिटेंस स्कीम वाला है, उसमें 7 लाख के ऊपर वाले अमाउंट पे 5% की रेट से है वो TCS है वो कलेक्ट करना है। एक और चीज समझना, TCS के केस में एक तो आपका वो आ, कौन सा वाला 206C1G में एलआरएस वाला कि 7 लाख से ऊपर है तो ऊपर वाले अमाउंट पे 5% की रेट से TCS आएगा, और दूसरा 206C1H के केस में अगर आपका 50 लाख से ज्यादा है तो 50 लाख के ज्यादा वाले पे आपका TCS है वो 0.1% की रेट से आएगा। एक और चीज समझना सर, TCS कब कलेक्ट किया जाता है, तो TCS कलेक्ट किया जाता है डेबिटिंग द पार्टी और receive the consideration whichever is earlier. लेकिन दो सेक्शन ऐसी है जिसमें सिर्फ रिसीव द कंसिडरेशन के केस में TCS कलेक्ट होगा, एक तो तुम्हारा मोटर व्हीकल के केस में और दूसरा तुम्हारा 206C1H के केस में। तो 1H के केस में एंड 1F के केस में, इन दो केसेस में कंसिडरेशन रिसीव्ड होता है तभी आपको TCS है वो कलेक्ट करना पड़ेगा।
एक और चीज समझना, जहां पे भी TDS TCS की रेट पड़ी है वो फ्लैट रेट है, लेकिन अगर आप किसी नॉन रेजिडेंट फॉरेन कंपनी का या फिर सैलरी के केस में अगर TDS है तो उस पर्टिकुलर केस में आपको हेल्थ एंड एजुकेशन सेस है या सरचार्ज है उसको आपको कंसिडर करना पड़ेगा करके, ठीक है। चलिए, तो ये जो TCS वाला पार्ट था और TDS वाला पार्ट था जिसको मैंने आपको रिवाइज कराया, और आई थिंक मैंने यहाँ पे 40-45 मिनट लिया और 40-45 मिनट्स में ऑलमोस्ट सेक्शंस है। ये इंटरमीडिएट के लिए तो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाला है ये लेक्चर, क्योंकि आप अगर 4-5 बार देखोगे तो आपको ये लेक्चर के बारे में आपको समझ में आ जाएगा और ईजिली आप कर पाओगे करके, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने आपको TDS रिवाइज कराया एंड साथ साथ में TCS रिवाइज कराया। Obviously exhaustive revision lecture already डाला हुआ है जो 3 घंटे का है करके, ठीक है। तो 3 घंटे का एग्जॉस्टिव रिवीजन लेक्चर ऑलरेडी आपके लिए डाला था। ये क्विक रिवीजन था TDS एंड TCS के बारे में। You got my point और नॉट? यस। एक और पॉइंट ध्यान रखना, TDS है उस वो जीएसटी पे नहीं आता, बट TCS है वो इंक्लूडिंग जीएसटी आता है। TDS not applicable on GST component, but TCS है वो आपका इंक्लूडिंग जीएसटी आता है करके, ठीक है। So thanks a lot people, that's enough for today from my side. मैं ट्राई करूंगा ऐसे छोटे छोटे रिवीजन लेक्चर है, क्विक रिवीजन लेक्चर, जब भी मेरे को टाइम मिलेगा I will put on YouTube. Thank you, bye.